Everyone, welcome back to my channel. और दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। और देखिए आज मैं बना रही हूँ कटहल की सब्ज़ी, तो फिर आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ। और मैं बनाती हूँ अक्सर कुकर में ही कटहल।
और देखिए मैंने कटहल ले लिया है, तो ये कटहल मैं मार्केट से अभी अभी लेके आई हूँ। शाम का समय और मैं डिनर में कटहल बना रही हूँ। तो मैंने कटहल लिया आधा किलो और मैंने थोड़ा सा लहसुन लिया और तीन से चार प्याज और तीन से चार टमाटर लिए हैं, क्योंकि इसमें ग्रेवी बहुत अच्छे से बनती है कटहल में, तभी ये कटहल अच्छा लगता है। और मैं ना कट लगवा के लाई थी कटहल में सब्जी वाले भैया से, क्योंकि मेरे से कटता नहीं है और वैसे भी चिपकता है हाथ में। तो अच्छे से मैंने मोटा मोटा कटहल काट लिया। आप जब भी कटहल लें तो थोड़ा कच्चा कच्चा कटहल लें, कटवा के वहाँ पे देख लें। येलो पीला पीला कटहल जो आप लेंगे ना तो वो जो है मीठा बनता है और अच्छे से टेस्ट भी नहीं आता उसका। और देखिए मैंने अच्छे से मोटा मोटा ही कटहल काटना, आपने आप बारीक काटेंगे तो वो फ्राई होके बिल्कुल ही चूरा सा हो जाता है, बिल्कुल ढह जाता है। और यहाँ पे मैं कुकर में अक्सर बनाती हूँ कटहल, क्योंकि हमारे यहाँ थोड़ी घुली हुई सब्ज़ी खाते हैं और बिल्कुल भी खड़ी खड़ी सब्ज़ी मेरे हस्बैंड को पसंद भी नहीं है, तो मैं कुकर में ही बनाती हूँ। आप कढ़ाई में भी बना सकते हैं, बहुत ही अच्छा और tasty बनता है। तो देखिए मैंने प्याज़ों को ना, जितने भी प्याज लिए थे उनको कद्दूकस किया है, मैं मिक्सर में नहीं पीसती। और लहसुन के साथ मैंने दालचीनी ली है, लहसुन लिया है और तीन से चार इलायची ली है छोटी। और मैं कोई भी खड़ा मसाला इसमें ऐड नहीं करती हूँ, क्योंकि गर्मी हो रही है और गर्मी के अनुसार आप अपने अनुसार आप मसाले ले सकते हैं। मैं दो ही मसाले लेती हूँ, सिर्फ दालचीनी और छोटी इलायची। इसको मैं मोटा मोटा कूटूंगी, बारीक पेस्ट मैं नहीं करती हूँ क्योंकि वो भुनता भी नहीं है और उसका टेस्ट भी अलग सा आता है। तो आप भी कद्दूकस कीजिएगा तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो देखिए मैं यहाँ पे मैंने तेल जो है कुकर में डाल दिया और इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऑयल डलता है क्योंकि ये फ्राई भी होता है और तभी सब्ज़ी भी अच्छी बनती है। तो नॉन वेज आप बनाते हैं अगर घर में तो उसी की तरह ये कटहल की सब्ज़ी भी बनती है और बिल्कुल वही वाला टेस्ट आता है। तो क्योंकि उसमें भी मसाला ही होता है ज़्यादा से ज़्यादा। तो कटहल ऐसे बनाइए कि नॉन वेज के आगे नॉन वेज भी फेल है इस कटहल के आगे। तो देखिए मैंने ना अच्छे से इसको गोल्डन फ्राई कर लिया है कटहल को कुकर के अंदर। और यहाँ पे मेरे टमाटर भी मैंने कद्दूकस किए हैं और प्याज भी कद्दूकस करके तैयार रख लिया। और मेरा लहसुन जो मैंने थोड़ा सा कूट के उसमें पानी ऐड कर दिया है ताकि वो अच्छे से भुन जाए। और देखिए कटहल हमारा फ्राई हो चुका है। और इस तरीके से मोटे मोटे टुकड़े करके ही आपने फ्राई करना है। आप बारीक काटेंगे तो वो बिल्कुल ढह जाता है। कुकर में ही बनाना है क्योंकि मुझे तो मैंने एक्स्ट्रा ऑयल जो बचा हुआ था उसी में मैं सब्ज़ी बनाऊंगी। तो उसमें मैंने हींग डाली है, जीरा डाला है। हींग मैं अक्सर सारी सब्जियों में डालती हूँ और इससे हजम भी होती है, तो हींग का आप ज़रूर यूज़ कीजिए अपने खाने में। वैसे भी गर्मी है तो हींग वगैरह आप ज़रूर डालिए। और लहसुन को देखिए मैं पहले सबसे पहले फ्राई करूँगी, क्योंकि लहसुन कच्चा रहेगा तो उसमें अच्छा टेस्ट नहीं आता और कच्चा कच्चा टेस्ट आता सब्जी में। तो सबसे पहले मैंने लहसुन को फ्राई किया है, जीरा भी ऐड कर दिया इसी में, और खड़े मसाले जो मैंने दो तीन डाले थे वो भी इसी में ऐड हो गए और अच्छे से फ्लेवर आता है उभर के। तो अच्छे से फ्राई किया मैंने। देखिए लहसुन को बिल्कुल काला नहीं करना, हल्का सा गोल्डन ब्राउन करिए, भूनिए ताकि उसका कच्चापन निकले। और इसमें मैं प्याज़ों को भी ऐड कर रही हूँ। तो प्याज भी मैं अक्सर इसी तरीके से मोटा मोटा कद्दूकस करती हूँ, क्योंकि ये वाले प्याज जल्दी फ्राई होते हैं। आप जो मिक्सी में करते हैं ना वो बारीक पेस्ट बन जाता है, वो भुन भी जाएगा ना तब भी आपको ऐसा लगेगा कि उसमें कच्चा टेस्ट आ रहा है। तो देखिए अच्छे से मैंने इसको फ्राई किया। तो इस सब्ज़ी में थोड़ा ऑयल जो एक्स्ट्रा लगता है तो आप भी खुला ऑयल डाल के ही सब्ज़ी बनाइएगा, नहीं तो ये सब्ज़ी ये तो भूनती नहीं है, टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा। और देखिए प्याज भून गए तो मैंने इसमें टमाटर भी ऐड कर दिए। तो टमाटरों को भी बहुत अच्छे से भूनना है, इनकी भुनाई बहुत अच्छे से करनी है। और इसके अंदर देखिए मैं नमक, मिर्च, हल्दी और खड़ी मिर्च डाली मैंने साबुत, और कोई भी मसाला इसमें ऐड नहीं किया। आप चाहें तो उसमें मैगी मसाला, मीट मसाला वगैरह ऐड कर सकते हैं, पर मैंने कोई और मसाला ऐड ही नहीं किया। मसाला भूनने के लिए थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ मैं, ताकि अच्छे से मसाले जो हैं प्याज और टमाटर के साथ मिक्स हो जाएं और अच्छे से भुन जाएं। तो पानी डालकर इसको मैं ढक के थोड़ा सा पकाऊंगी घी अलग होने तक। और जब मसाले में घी अलग हो जाएगा तो देखिए इसमें घी अलग हो गया थोड़ा थोड़ा, तो इसमें मैं kathal जो फ्राई करके मैंने रखा है वो ऐड कर दूँगी। तो आप बताइएगा आपको मेरी सब्ज़ी बनाने का ये तरीका कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपने विचार बताइएगा। तो देखिए kathal को भी मैंने मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करना और भूनना है दो मिनट के लिए, ताकि जो मसाला है हमारे kathal के ऊपर भी चिपक जाए और अच्छे से कोट हो जाए, तभी इसका टेस्ट आएगा। तो देखिए अच्छे से मैंने kathal को भी भून लिया है मसाले के साथ। थोड़ा सा मैं पानी ज़रूर ऐड करती हूँ ताकि ये नीचे लगे ना, और थोड़ा सा पानी ऐड करके मैं इसको कुकर को अच्छे से बंद कर दूँगी। और सिर्फ एक विसल आएगी देखिए इसके अंदर, और मैं गैस को बंद कर दूँगी। एक विसल आई, एक मैंने बंद की, तो एक ही प्रेशर में ये बन जाता है, क्योंकि ऑलरेडी फ्राई था तो ये गल जाता है। और देखिए मैंने यहाँ पे इसका प्रेशर निकाल लिया है और हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है, घुली हुई बिल्कुल भी। और अभी तो हल्का सा आपको इसमें रस्सा लग रहा है, पर रस्सा बिल्कुल सूख गया था। स्टीम जो निकालते हैं ना उसके बाद ये एकदम से सूख जाता है। और हमारी kathal की tasty और मसालेदार सब्ज़ी बनकर रेडी है। तो आप बताइएगा आपको kathal की recipe कैसी लगी, और आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए अच्छे से हमारा kathal जो है बन गया। आप रोटी के साथ खाइए, चावल के साथ भी खा सकते हैं। तो मैंने ऊपर से कसूरी मेथी ऐड की है थोड़ी सी, तो इससे भी और फ्लेवर बढ़ जाता है। तो आप गरम मसाला वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, मैंने कुछ भी नहीं डाला क्योंकि मैंने खड़े मसाले डाले थे। और देखिए मैंने सर्व भी कर दिया, बिल्कुल सूखा सूखा।
और बहुत ही tasty बना था kathal, तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बताइएगा आपको recipe कैसी लगी। अगर recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ आगे शेयर भी कीजिए और चैनल पर नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और कमेंट ज़रूर किया कीजिए, बताया कीजिए आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। और देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि अच्छे से गल भी गया और मोटे मोटे पीस ही काटिए तभी ये ऐसे ही अच्छे से बनता है। धन्यवाद दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।